So hello everyone, good evening, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome to GATE Adda247, this is Rehan Ahmed. चलिए आज हम लोग यहाँ पर आज मैं बात करूंगा कनेक्शंस का one of the most important topic हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम क्या है हमारे पास, that is fillet weld connections के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर मैं फिलेट वेल्ड के बारे में बात करूँ तो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को थोड़ा बहुत वहां पर मैंने आप लोगों को बेसिक बारे में डिस्कस किया हुआ था। हम लोग यहाँ पर आज इसका क्या करेंगे, थोड़ा सा हम यहाँ पर इसका ओवरव्यू क्या करेंगे हम यहाँ पर लेंगे। जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर आए सभी लोग सेशन को एक बार बहुत ही बढ़िया लेवल पे एक बार यहाँ पर आप लोग शेयर कर दीजिएगा और इसको यहाँ पर लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर डिजाइन ऑफ फिलेट वेल्ड के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो आप सभी लोग यहाँ पर देखिएगा। अगर मैं यहाँ पर डिजाइन ऑफ फिलेट वेल्ड के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो आप सभी लोग यहाँ पर देखिएगा, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास फिलेट वेल्ड बेसिकली होता क्या है। ठीक है, फिलेट वेल्ड हमारे पास बेसिकली होता क्या है, तो मैंने यहाँ पर बोला हमारे पास फिलेट वेल्ड के बारे में बात करूं, अगर मैं अगर मैं यहाँ पर फिलेट वेल्ड के बारे में बात किया तो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास जब मेंबर्स जो हैं हमारे पास अगर वो टू डिफरेंट प्लेन्स में अगर रहेंगे, ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास अगर मेंबर्स जो हैं, मैं बोल रहा हूँ अगर हमारे पास वो टू डिफरेंट प्लेन्स में अगर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे तो मैं क्या बोल रहा हूँ, वहां पर हम जो वेल्डिंग जो प्रोवाइड करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, that is known as हमारे पास फिलेट वेल्ड। ठीक है, आप यहाँ पर देखिएगा टू डिफरेंट प्लेन के बारे में बात कर रहा हूँ। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक हमारे पास प्लेट है, वो हमारे पास ये एक्स एक्सिस की तरफ क्या करिए हमारे पास यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। अब मैं बोल रहा हूँ दूसरी प्लेट जो है हमारे पास वो आपके पास इधर वाई एक्सिस की तरफ आपको यहाँ पर इसका अलाइनमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं बोल रहा हूँ अगर ये दो मेंबर को अगर मुझे यहाँ पर ज्वाइन करना है, अगर इन दो मेंबर को अगर मुझे यहाँ पर ज्वाइन करना रहेगा तो मैं यहाँ पर किस वे से ज्वाइन कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर ये वाला जो पोर्शन है हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम क्या कर देंगे, वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, ये जो पोर्शन है हमारे पास यहाँ पर क्या करेंगे हम यहाँ पर वेल्डिंग क्या करेंगे हम यहाँ पर प्रोवाइड करने वाले हैं। और ये जो वेल्डिंग है हमारे पास इसी को हम क्या बोलते हैं, this is called as हमारे पास that is fillet weld, this is called as हमारे पास फिलेट वेल्ड। ठीक है, इसके पहले अगर मैं बट वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा था तो बट वेल्डिंग में क्या था हमारे पास, बट वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा था तो वहां पर हमने देखा था कि हमारे पास दो प्लेट्स हैं, दोनों का हमारे पास अलाइनमेंट जो है वो हमारे पास कैसे देखने को मिल रहा था, आपके पास वहां पर सेम प्लेन में आपको वहां पर देखने को मिल रहा था। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आप सभी लोग यहाँ पर नोटिस करिएगा कि हमारे पास जो ये वाला जो प्लेन है हमारे पास that is longitudinal वाला जो प्लेन है, आप देख सकते हैं हमारे पास ये एक्स एक्सिस की तरफ क्या है हमारे पास इसका अलाइंड है। और ये वाले प्लेन के बारे में बात कर रहा हूँ, प्लेट मेंबर के बारे में बात कर रहा हूँ, तो हमारे पास ये वाई एक्सिस की तरफ क्या है हमारे पास ये अलाइंड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो मैंने बोला हमारे पास दो हमारे पास प्लेट्स हैं और दोनों मेंबर्स क्या है हमारे पास टू डिफरेंट डिफरेंट में प्लेन्स में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमने जो वेल्डिंग हमने यहाँ पर जो प्रोवाइड की है उस वेल्डिंग को हम क्या बोलेंगे, that is known as हमारे पास फिलेट वेल्ड हम यहाँ पर बात करते हैं। हम यहाँ पर इसकी डिजाइनिंग के बारे में समझेंगे, हम यहाँ पर इसकी डिजाइनिंग के बारे में समझेंगे, बट उससे पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग समझेंगे क्या, दैट इज फिलेट वेल्ड के डायग्राम्स के बारे में हम यहाँ पर थोड़ा और अच्छे लेवल पे क्या करेंगे हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले रहेंगे। ठीक है, फिलेट वेल्ड के बारे में हम यहाँ पर थोड़ा और यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस के वगैरह के बारे में हम यहाँ पर क्या करेंगे बात हम यहाँ पर करने वाले रहेंगे। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास लेट सपोज लेट सपोज हमारे पास अगर मैं इसका प्लान व्यू अगर आप मैं आप लोग को बना के दिखाऊं, ठीक है, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि अगर लेट सपोज मैं यहाँ पर इसका प्लान व्यू अगर मैं यहाँ पर आप लोग को बना के दिखा रहा हूँ, तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास लेट सपोज लेट सपोज हमारे पास ये क्या है हमारे पास, दिस इज वन प्लेट. इसको अगर मैं थ्री डी में अगर मैं आप लोगों को बना के दिखाऊँ, नॉट प्लान व्यू, इसको अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा अगर आप लोग को यहाँ पर थ्री डी में अगर मैं यहाँ पर बना के दिखाऊंगा तो आप यहाँ पर देखेगा कि हमें यहाँ पर ये वाली जो प्लेट जो हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी वो हमें यहाँ पर किस वे से आपको देखने को मिल रही है उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये क्या है, this is the first plate जिसको हमने यहाँ पर ड्रॉ किया। ये क्या है हमारे पास, this is the first plate जिसको मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया हूँ। अब मैं बोल रहा हूँ जो सेकंड वाली जो प्लेट है, सेकंड वाली जो प्लेट है, सेकंड वाली प्लेट मैंने यहाँ पर इस वे से क्या किया, मैंने यहाँ पर सेकंड वाली जो प्लेट है मैंने उसको इस वे से क्या किया, मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया, ठीक है। सेकंड वाली जो प्लेट है हमारे पास उसको मैंने क्या किया, इस वे से क्या किया, मैंने यहाँ पर इसको ड्रॉ किया, ठीक है। ये जो हमारे पास आ रही है this is the second plate, इसको मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने इस वे से क्या किया, मैंने यहाँ पर इसको ड्रॉ यहाँ पर मैंने किया हुआ है, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पर सेकंड वाली प्लेट को मैंने यहाँ पर इस वे से क्या किया, मैंने यहाँ पर इसको ड्रॉ मैंने यहाँ पर किया हुआ है, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, this is the second plate जिसको मैंने यहाँ पर इस वे से क्या किया, मैंने यहाँ पर ड्रॉ मैंने यहाँ पर किया हुआ है। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास this is the first plate है ना, ब्लैक वाला जो आ रहा है हमारे पास, ये आ रहा है हमारे पास, this is the first plate आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये हमारे पास क्या है, this is the first plate जिसको मैंने यहाँ पर रखा हूँ, मतलब फर्स्ट मेंबर है हमारे पास। इसके बारे में बात करूँ तो ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is the second member आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये हमारे पास क्या है, दिस इज द सेकेंड हमारे पास क्या है यहाँ पर मेंबर, जिसको मैं क्या करना चाहता हूँ, ये दोनों को मैं क्या करना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं ज्वाइन करना चाहता हूँ। दोनों को मैं यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो वेल्डिंग हम जो प्रोवाइड करेंगे यहाँ पर, वेल्डिंग हम यहाँ पर जो प्रोवाइड करने वाले हैं वो वेल्डिंग हम यहाँ पर इस वे से क्या करेंगे, यहाँ पर प्रोवाइड करने वाले रहेंगे। वो वेल्डिंग हम क्या करेंगे यहाँ पर इस वे से क्या करेंगे, हम यहाँ पर प्रोवाइड करने वाले रहेंगे। तो ये अगर आप देखोगे तो हमारे पास ये वाली जो प्लेट है हमारे पास, इसमें कैसा लग रहा है हमारे पास, अगर मैं इसको पुल करने की कोशिश करूंगा तो हमारे पास फोर्स कैसे लगेगी ऊपर की तरफ, और यहाँ पर अगर मैं फोर्स लगाऊंगा तो ये हमारे पास इस वजह से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास जो फिलेट वेल्ड जो है हमारे पास, फिलेट वेल्ड के बारे में बात करूंगा अगर मैं यहाँ पर, तो आप यहाँ पर देखिएगा हमारे पास जो वेल्डिंग हम यहाँ पर जो परफॉर्म कर रहे हैं, हम यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर जो परफॉर्म कर रहे हैं इस वेल्ड के बारे में है ना, ये क्या है हमारे पास, this is the fillet weld जिसके बारे में यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो ये जो वेल्डिंग जो है हमारे पास, ये जो फिलेट वेल्ड जो है, इसके हम यहाँ पर सारी स्पेसिफिकेशंस के बारे में सबसे पहले बात करेंगे और इसकी हम यहाँ पर डिजाइनिंग के बारे में हम यहाँ पर बहुत बढ़िया लेवल पे क्या करेंगे, हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। सर दोनों साइड में कि एक ही साइड में, दोनों साइड में रहेगा। ये हमारे पास सामने दिख रहा है, इसके पीछे भी अगर मैं बात करूंगा तो पीछे में भी हमने क्या किया, जो कि आपके पास यहाँ से दिखेगा नहीं, अगर मैं इसको इस साइड से अगर मैं देखूंगा, ठीक है, तो ये पूरा अलोंग द लेंथ क्या हो रहा है हमारे पास, वेल्डिंग आपको वहां पर भी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर वेल्डिंग के बारे में हम यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस और हम यहाँ पर इसके डिजाइन के बारे में क्या करेंगे, हम यहाँ पर समझेंगे। अगर मैं फ्रंट व्यू अगर मैं इसका बना के दिखाऊं, अगर मैं इसका फ्रंट व्यू अगर मैं बना के दिखाऊं तो फ्रंट व्यू कैसा दिखेगा हमें, फ्रंट व्यू आपको यहाँ पर इस वे से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये जो है हमारे पास, this is the first plane, ये जो है हमारे पास this is the first member है और ये जो आ रहा है हमारे पास this is the second member आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये दोनों प्लेट्स को क्या करेंगे, हम यहाँ पर इसको इस वजह से क्या करना चाहते हैं, हम यहाँ पर इसको ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इंडिविजुअली हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम ये जो वेल्ड जो है इस वेल्ड के स्पेसिफिकेशन के बारे में हम यहाँ पर समझेंगे। अब देखो ये जो वेल्ड जो है हमारे पास फिलेट वेल्ड, इसको अगर मैं अलग से एक डायग्राम में अगर मैं आपको शो करके दिखाऊं तो हमें यहाँ पर क्या क्या देखने को मिलेगा उसके बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो वेल्डिंग हमने यहाँ पर जो प्रोवाइड की, ठीक है, यहाँ पर हमने जो वेल्डिंग हमने यहाँ पर जो प्रोवाइड की, ठीक है, ये जो हमारे पास वेल्डिंग हमने यहाँ पर जो प्रोवाइड की है ये अलोंग the length हमारे पास देखने को मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि ये हमारे पास क्या हो रहा है, अलोंग the length आपको यहाँ पर इस वजह से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। ये क्या हो रहा है हमारे पास, अलोंग the length आपको यहाँ पर देखने को आपको मिलेगा ये पूरी वेल्डिंग। अब यहाँ पर अगर मैं वेल्डिंग के बारे में बात करूं, ठीक है, ये क्या है हमारे पास, this is the fillet weld जिसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करें। ये क्या है हमारे पास, आप यहाँ पर समझिएगा, आप यहाँ पर समझिएगा कि हमारे पास ये जो डायग्राम मैंने यहाँ पर जो बनाया है, ये डायग्राम कौन सा हमारे पास, ये वाला डायग्राम है हमारे पास। ये जो ट्रायंगल आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये पूरे लेंथ में क्या कर रहा है हमारे पास, ये एक्ट करेगा, ये पूरे लेंथ में क्या करेगा हमारे पास, ये एक्ट करेगा। तो पूरे लेंथ में अगर हम यहाँ पर देखेंगे, अलोंग the पूरा लेंथ हम यहाँ पर देखेंगे, तो ये जो फिलेट वेल्ड जो है हमारे पास, ये फिलेट वेल्ड का डायग्राम हमारे पास कुछ इस वे से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। फिलेट वेल्ड का जो डायग्राम है हमारे पास, वो मैं बोल सकता हूँ कि हमें यहाँ पर वो कुछ इस वे से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में हम यहाँ पर समझने वाले रहेंगे। अब अगर मैं इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करूं अगर, तो हम यहाँ पर हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर इसमें अलग अलग स्पेसिफिकेशंस में इसकी थिकनेस, इसकी लेंथ सभी के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले रहेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास देखो लेंथ के बारे में बात करूंगा तो हमारे पास जितने भी लेंथ में हम यहाँ पर वेल्डिंग कर रहे हैं वो क्या हमारे पास, that is the length of the fillet weld के बारे में हम यहाँ पर बात करें, ठीक है। मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ जैसे कि हमारे पास ये वन साइड है, मैं बोल रहा हूँ लेट सपोज अगर ये हमारे पास 150 mm हमने क्या किया यहाँ पर वेल्डिंग हमने प्रोवाइड किया, और मैं बोल रहा हूँ यहाँ से अगर मैं बोल रहा हूँ हमारे पास लेट सपोज यहाँ पर हमारे पास 20 mm हमने यहाँ पर वेल्डिंग प्रोवाइड की है, और इसके पीछे भी अगर मैं बोल रहा हूँ तो पीछे भी हमने यहाँ पर 150 mm क्या किया, वेल्डिंग हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया। तो total length of the welding कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगी हमारे पास इधर का 150, इधर का 150 और यहाँ का 20, मतलब कितना हमारे पास 320 mm आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। फ्रंट साइड में हमने यहाँ पर वेल्डिंग अगर करी होगी तो यहाँ पर भी हम 20 mm क्या करेंगे, यहाँ पर हम उसको जोड़ लेंगे। तो मैं बोल रहा हूँ जितने भी लेंथ पे हम क्या करें यहाँ पर वेल्डिंग कर रहे हैं, that will be the length of the weld, क्या करेंगे हम यहाँ पर इसको काउंट कर लेंगे। लेकिन हमारे पास और भी डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर टर्मिनोलॉजी होती है जिसके बारे में हम यहाँ पर समझने वाले रहेंगे। सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं हमारे पास, सबसे पहली चीज अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो आप यहाँ पर देखिएगा, आप यहाँ पर देखिएगा कि मैं बोल रहा हूं हमारे पास ये जो हमारे पास दो प्लेन्स जो थे, ठीक है, मैं बोल रहा हूं हमारे पास ये हमारे पास पहला मेंबर है, ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is the first member आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सेकंड अगर मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये क्या आ रहा है, this is the second member आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is the second member आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर, आप लोग यहाँ पर समझेंगे कि हमारे पास अगर ये दो मेंबर अगर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, तो मैंने क्या बोला हमारे पास कि यहाँ पर हमने जो वेल्डिंग जो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है, हमने यहाँ पर जो फिलेट वेल्डिंग जो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है, इसको हम क्या बोलेंगे, this is called as हमारे पास फिलेट वेल्ड। अब इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में हम यहाँ पर समझते हैं, ठीक है। लेंथ ऑफ the weld के बारे में मैंने आप लोगों को बताया, अलोंग द लेंथ हम यहाँ पर जितनी वेल्डिंग करें that is will known as हमारे पास लेंथ ऑफ द वेल्ड हम यहाँ पर बोलेंगे। अब ये जो फिलेट वेल्ड जो है, अब यहाँ पर मैंने जो फिलेट वेल्ड मैंने यहाँ पर जो ड्रॉ किया, आप यहाँ पर समझिएगा कि जो फिलेट वेल्ड यहाँ पर मैं जो बना रहा हूँ, ठीक है, ये जो हमारे पास फिलेट वेल्ड जो हम यहाँ पर बना रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो आ रहा है हमारे पास डिस्टेंस, ये जो हमारे पास बेस और हमारे पास परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस जो आ रहा है वो क्या हमारे पास, दैट इज कॉल्ड एज हमारे पास साइज ऑफ द वेल्ड. और एस क्या हमारे पास, एस है हमारे पास दैट इज कॉल्ड एज हमारे पास साइज ऑफ द वेल्ड से क्या करते हैं हम यहाँ पर size of the fillet weld को क्या करते हैं हम इसको डिनोट करते हैं। Size of the fillet weld को क्या करेंगे हम यहाँ पर इसको डिनोट करेंगे। अब मेरे को यहाँ पर अगर मैं बात करूंगा तो अगर आप यहाँ पर इससे पहले वाला जो डायग्राम मैंने यहाँ पर जो बना के दिखाया था, ये मैंने बोला था अलोंग द लेंथ के बारे में मैंने यहाँ पर जब बात किया था, तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास जब भी आपके पास आपने देखा था इसके पहले जब आपने बट वेल्डिंग जब आपने पढ़ी थी, ठीक है, इसके पहले जब आपने बट वेल्डिंग जब आपने पढ़ा था तब वहां पर हमारे पास फॉर्मूला क्या था, वहां पर हमारे पास हमारे पास design tensile strength of butt weld के बारे में बात करूं तो फॉर्मूला क्या था हमारे पास, ये था हमारे पास that is F Y upon gamma M W into L E into कितना था हमारे पास, दैट इज टी ई के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिला था। या फिर मैं इसको बोल सकता हूँ this will be known as हमारे पास L W into L W into T E के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिला था। टी क्या था हमारे पास, this was the thickness of the weld आपको यहाँ पर देखने को मिला था। ये क्या था हमारे पास, this is the thickness of the weld के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिला था। लेकिन यहाँ पर थिकनेस कैसा था हमारे पास, यहाँ पर थिकनेस बहुत ज्यादा आसान था हमें यहाँ पर पहचानना। लेकिन अगर मैं फिलेट वेल्ड के बारे में बात कर रहा हूँ तो हमें यहाँ पर थिकनेस के बारे में आइडिया नहीं है कि हम यहाँ पर कौन सी थिकनेस को हम यहाँ पर कंसिडर करके चलेंगे। तो अगर मैं पूरा अलोंग द लेंथ अगर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास पूरा अलोंग द लेंथ अगर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, मतलब ये जो है हमारे पास डायग्राम, ये हमारे पास जो डायग्राम है, आप यहाँ पर देखेंगे कि जो वेल्ड जो है हमारे पास अलोंग द लेंथ अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, हम यहाँ पर इसकी थिकनेस जो होगी वो थिकनेस को हम यहाँ पर कितना कंसिडर करके चलेंगे उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो मैं बोल रहा हूँ कि हमारे पास ये जो हमारे पास वेल्ड जो है, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो हमारे पास वेल्ड आपको यहाँ पर जो देखने को मिला, ये कौन सा वेल्ड है हमारे पास, this is the fillet weld के बारे में बात कर रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ along the along the length अगर मैंने यहाँ पर डिस्कस किया आप लोगों के साथ, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास अलोंग द लेंथ अगर मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। ये अलोंग द लेंथ अगर मैंने यहाँ पर फिलेट वेल्ड को मैंने यहाँ पर बनाया है तो इसकी थिकनेस मैं यहाँ पर कौन सी रखूंगा, मैं क्या ये वाली जो है हमारे पास डायमेंशन मैं इसको थिकनेस रखूं कि मैं यहाँ पर ये वाली जो डायमेंशन है मैं यहाँ पर इसको थिकनेस रखूं। तो हमारे पास कोड ने क्या बोला कि हमारे पास जो थिकनेस ऑफ द जो वेल्ड जो रहेगा, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ना ही हम परपेंडिकुलर वाली थिकनेस को हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे, ना ही हम यहाँ पर बेस की थिकनेस को हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे। हम दोनों का हमारे पास जो मिड वाली जो लेयर होगी, ठीक है, हमारे पास जो मिड वाली जो लेयर होगी हमारे पास, मतलब कौन सी, ये वाला हमारे पास जो प्लेन जो है, ये वाला हमारे पास जो प्लेन जो आ रहा है, ये वाला हमारे पास जो प्लेन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इस प्लेन की थिकनेस को क्या करेंगे हम यहाँ पर कंसिडर करने वाले हैं। दोनों का हमारे पास हमारे पास क्या होगा, दोनों का हमारे पास जो मिडिल वाली जो हमारे पास लेयर होगी, इसकी हमारे पास जो थिकनेस होगी, ये जो हमारे पास जो थिकनेस होगी, इसकी थिकनेस को हमने क्या बोला, this is called as the throat of the welding हमने यहाँ पर बोला। और वो थ्रोट ऑफ द वेल्डिंग को क्या किससे डिनोट कर रहे हैं हम यहाँ पर, इसको हम यहाँ पर डिनोट कर रहे हैं दैट इज टी टी से। टी टी क्या है हमारे पास, दैट इज कॉल्ड एज हमारे पास throat thickness, that is called as हमारे पास थ्रोट थिकनेस, ठीक है। आपको एक बार फिर से बता रहा हूँ, डायग्राम से अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहाँ पर देखिएगा, एक बार आप यहाँ पर देखिएगा, अगर आप लोग को ये डायग्राम से नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहाँ पर एक बार फिर से देखेंगे। मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि हमारे पास ये जो हमारे पास वेल्डिंग जो आया, ये हमारे पास जो फिलेट वेल्डिंग जो आया, मैंने यहाँ पर बोला कि हम यहाँ पर लेंथ को तो समझ में आ गया, हम यहाँ पर थिकनेस किसको लेंगे, तो मैंने बोला है कि हमारे पास थिकनेस हम ना ही परपेंडिकुलर वाली थिकनेस को कंसिडर करेंगे, ना ही हम यहाँ पर बेस वाली थिकनेस को हम यहाँ पर कंसिडर करने वाले हैं। हम यहाँ पर कौन सी थिकनेस को हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे, हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे दैट इज हम यहाँ पर दोनों का हमारे पास जो मिडिल वाला जो हमारे पास पोर्शन है, मतलब कौन सा, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो दोनों का हमारे पास, ये दोनों का हमारे पास जो मिडिल वाला जो पोर्शन जो रहेगा, दोनों का मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि हमारे पास जो मिडिल वाला जो पोर्शन जो रहेगा हमारे पास, इसकी थिकनेस को क्या करेंगे हम यहाँ पर कंसिडर करके चलेंगे। इसकी थिकनेस को क्या करेंगे हम यहाँ पर कंसीडर करके हम यहाँ पर चलेंगे, ठीक है। ये वाली जो थिकनेस रहेगी हमारे पास, इसके थिकनेस को क्या मान के चलेंगे हम यहाँ पर कंसीडर करके चलेंगे कि ये क्या है हमारे पास, दिस इज कॉल्ड एज हमारे पास द थ्रोट थिकनेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास थिकनेस जो होगी हमारे पास वो हम कौन सी लेके चलेंगे, हम ये वाली थिकनेस हम यहाँ पर कंसीडर करके चलेंगे। दिस इज कॉल्ड एज हमारे पास दैट इज थ्रोट थिकनेस. तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हमारे पास, तो आप यहाँ पर टॉपिक डालेंगे क्या, आप यहाँ पर टॉपिक डालेंगे दैट इज, आप यहाँ पर सबसे पहले टॉपिक डालेंगे क्या, दैट इज हमारे पास स्पेसिफिकेशंस ऑफ, हम यहाँ पर टॉपिक डालेंगे that is specifications of, specifications of fillet weld. हम यहाँ पर बात करेंगे that is specifications of fillet weld के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। This is very important for your GATE 2023। ये हमारे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किसके लिए हमारे पास, दैट इज GATE 2023 के लिए। अब यहाँ पर अगर मैं स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है, स्पेसिफिकेशंस के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो सबसे पहले क्या आता है हमारे पास, सबसे पहले आता है हमारे पास दैट इज थ्रोट थिकनेस के बारे में ही हम यहाँ पर बात करेंगे। And this is the most important हमारे पास क्या है, हम यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस के बारे में हम यहाँ पर डील करने वाले रहेंगे। थ्रोट थिकनेस को मैंने यहाँ पर डिनोट किया किससे हमारे पास, इसको मैंने यहाँ पर डिनोट किया that is T T से। इसको मैंने यहाँ पर डिनोट किया किससे हमारे पास, that is T T से क्या किया मैंने यहाँ पर डिनोट किया। अब यहाँ पर आप लोग समझिएगा, ठीक है, अगर मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये हमारे पास क्या है, दिस इज द वेल्ड मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया, ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is the fillet weld मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया। जनरली हम प्रोवाइड कैसे करते हैं, जनरली हम प्रोवाइड करते हैं कि हमारे पास दोनों जो साइज है हमारे पास, इसको ये चेंजेस भी हो सकते हैं ना, इसको मैं S1 S2 भी बोल सकता हूँ, लेकिन अगर हमारे पास S1 और S2 अगर हमारे पास सेम होगा, S1 और S2 अगर हमारे पास सेम होगा, तो मैं क्या बोल सकता हूँ हमारे पास, मैं बोल सकता हूँ कि ये जो वैल्यू जो आएगी हमारे पास यहाँ पर, अगर मैं S1 और S2 के बारे में बात कर रहा हूँ, अगर ये हमारे पास सेम होगा तो मैं क्या बोल रहा हूँ हमारे पास कि जो थ्रोट थिकनेस जो होगी, जो हमारे पास थ्रोट थिकनेस जो होगी वो कौन सी वैल्यू होगी हमारे पास, वो होगी हमारे पास इन दोनों के बीच की। ये जो हमारे पास टी टी जो आ रहा है हमारे पास, दिस इज कॉल्ड एज हमारे पास थ्रोट थिकनेस, हम यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। अब ये टी टी की वैल्यू हम यहाँ पर किस वे से फाइंड आउट करेंगे, इट कंप्लीटली डिपेंड्स कि हमारे पास ये जो दोनों जो हमारे पास प्लेट है, देखो एक हमारे पास परपेंडिकुलर प्लेट थी, एक हमारे पास क्या थी, परपेंडिकुलर प्लेट थी, और एक हमारे पास क्या थी, एक हमारे पास थी दैट इज हॉरिजॉन्टल प्लेट को क्या किया था मैंने यहाँ पर, मैंने यहाँ पर क्या किया था, ज्वाइन करने की मैं यहाँ पर कोशिश करवा रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग मीनिंग समझिएगा कि हम यहाँ पर किस वे से हम यहाँ पर थिकनेस ऑफ द वेल्ड को हम यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हैं, हम यहाँ पर किस वे से थिकनेस ऑफ द वेल्ड को यहाँ पर हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैंने बोला it completely depends upon the angle of the fusion, ठीक है, it completely depends upon the angle of the fusion. तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूं अगर हमारे पास, अगर हमारे पास ये वाली जो हमारे पास प्लेट है, ठीक है, अगर हमारे पास जो प्लेट्स जो है ये हमारे पास इस वे से अगर आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, तो हमारे पास एंगल ऑफ द फ्यूजन के बारे में बात करूंगा, ये थीटा की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, दैट इज 90%, 90 डिग्री आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। सेकंड, अगर मैं यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर पहली हमारे पास this is the first plate और ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is the second plate आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो थीटा की जो वैल्यू आ रही है हमारे पास, ये क्या होगी हमारे पास, इसकी वैल्यू हमारे पास हमारे पास लेस देन 90 डिग्री आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर मैं बोल रहा हूँ हमारे पास दोनों हमारे पास मेंबर्स जो हैं, दोनों हमारे पास प्लेट्स जो हैं, अगर ये दोनों प्लेट्स को अगर मैं यहाँ पर ज्वाइन करना चाहता हूँ और मैं बोल रहा हूँ ये दो दोनों के बीच का जो हमारे पास एंगल ऑफ फ्यूजन जो है हमारे पास, ये हमारे पास अगर ग्रेटर देन अगर आपको 90 डिग्री देखने को मिलेगा तो सब में हमारे पास थ्रोट थिकनेस की जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो आपको डिफरेंट डिफरेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर हमारे पास कोड ने क्या देके रखा है, कोड ने बोला हमारे पास थ्रोट थिकनेस की जो वैल्यू होगी हमारे पास it will be equals to K into S के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसकी वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास throat thickness will be equals to K into S के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब ये के क्या है हमारे पास, ठीक है, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ जो कांस्टेंट हमारे पास के जो आपको देखने को मिल रहा है, ये के की वैल्यू हम यहाँ पर कितनी हम यहाँ पर कंसीडर करके चल सकते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है।
मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो के की जो वैल्यू है, हम यहाँ पर इसको कितनी वैल्यू हम यहाँ पर इसको कंसिडर करके चल सकते हैं, इसके बारे में क्या करेंगे हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर एक जो एग्जाम्पल नंबर वन मैंने यहाँ पर जो लिया है, सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो एग्जाम्पल नंबर वन मैंने यहाँ पर जो कंसिडर करके चला हूँ, इसमें हमारे पास एंगल ऑफ फ्यूजन हमारे पास जो देखने को मिल रहा है दोनों प्लेट के बीच में, वो कितना है हमारे पास 90 डिग्री आपको देखने को मिल रहा है। तो मैं बोल रहा हूँ लेट सपोज, लेट सपोज मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि हमारे पास जो हमने फिलेट वेल्ड जो प्रोवाइड किया है, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ let suppose, let suppose, let say मैंने यहाँ पर हमारे पास फिलेट वेल्ड हमने यहाँ पर जो प्रोवाइड किया है, फिलेट वेल्ड हमने यहाँ पर कुछ इस वे से हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ इसका हमारे पास जो साइज है वो कितना है हमारे पास एस, ये जो हमारे पास साइज आ रहा है वो भी कितना आ रहा है हमारे पास एस, और हमारे पास दोनों के बीच का जो हमारे पास एंगल है वो कितना आ रहा है हमारे पास, दैट इज 90 डिग्री आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि हमारे पास परपेंडिकुलर वाला हमारे पास मेंबर और हमारे पास हॉरिजॉन्टल वाला जो मेंबर था वो दोनों कैसे आ रहे हैं हमारे पास, दोनों के बीच का एंगल ऑफ फ्यूजन कैसे आ रहा है हमारे पास 90 डिग्री आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो मैं बोल रहा हूँ अगर मैं यहाँ पर थ्रोट थिकनेस अगर मैं यहाँ पर फाइंड आउट करना चाहता हूँ, अगर मैं यहाँ पर क्या फाइंड आउट करना चाहता हूँ, अगर मैं यहाँ पर थ्रोट थिकनेस की वैल्यू अगर मैं यहाँ पर फाइंड आउट करना चाहता हूँ, तो ये जो डिस्टेंस जो आ रही है हमारे पास, ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये डिस्टेंस हो जाएगी हमारे पास टी टी के बराबर। ये वाली जो डिस्टेंस जो आ रही है हमारे पास, ये डिस्टेंस की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगी हमारे पास टी टी के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर हमारे पास ये थ्रोट थिकनेस की वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास let say, let us suppose, let us suppose मैं यहाँ पर एक क्या ले लिया, मैंने यहाँ पर एक स्क्वायर ले लिया, ठीक है। मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ लेट सपोज मैं यहाँ पर एक क्या ले रहा हूँ, मैं यहाँ पर एक स्क्वायर मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ इसका साइज कितना है हमारे पास एस, इसका साइज भी कितना है हमारे पास, ये आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कितना हमें यहाँ पर एस के बराबर देखने को मिल रहा है। तो मैं बोल रहा हूँ अगर मैं इसका डायगोनल अगर मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूँ तो ये डायगोनल की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, डायगोनल की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास that is root two into S के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। डायगोनल की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, ये आ रही है हमारे पास रूट टू इंटू एस के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और अगर मैं यहाँ पर इसका जस्ट मैंने यहाँ पर हाफ पोर्शन अगर मैंने यहाँ पर ले लिया तो आप यहाँ पर देखेगा कि हमारे पास टीटी की जो वैल्यू होगी हमारे पास, टीटी की वैल्यू कहां से कहां तक आ रही है, ये वाली डिस्टेंस आपको यहाँ पर टीटी देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास अगर मैं टीटी की वैल्यू अगर मैं यहाँ पर निकालना चाहता हूँ तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास टोटल अगर आप देखोगे टीटी की, मैं बोल रहा हूँ let's suppose this is O, this is O, this point is A and this point is B and this point is B, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ टीटी की वैल्यू कितनी हमारे पास, ये है हमारे पास ओ से लेकर ए तक, इसकी हमारे पास डिस्टेंस कितना है हमारे पास ओ से लेकर ए तक। और अगर आप ओ से लेकर बी के बारे में बात कर रहे हो, अगर आप यहाँ पर ओ से बी के बारे में बात कर रहे हो तो हमारे पास डिस्टेंस कितनी है, डिस्टेंस हमारे पास that is root two into S के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। और मैं क्या बोल रहा हूँ हमारे पास ओ ए की जो वैल्यू है ये क्या हो रहा है हमारे पास मिड पोर्शन में आ रहा है, कहां से हमारे पास ये आ रहा है हमारे पास that is one by two of हमारे पास कितना आ रहा है, ये आ रहा है हमारे पास ओ बी।
ओ ए की जो वैल्यू आ रही है हमारे पास, ये कितनी आ रही है हमारे पास, one by two times of O B आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मतलब हमारे पास टोटल जो डायगोनल है उसका अगर मैं जस्ट हाफ डिस्टेंस अगर मैंने यहाँ पर कंसिडर किया, टोटल डायगोनल कितना हमारे पास ओ बी, इसका जस्ट अगर मैं यहाँ पर हाफ डिस्टेंस अगर मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूँ तो थ्रोट थिकनेस की जो डिस्टेंस जो आ रही है इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, टोटल डायगोनल डिवाइडेड बाय कितना होगा हमारे पास, ओ ए के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हमारे पास थ्रोट थिकनेस की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास इस केस में, थ्रोट थिकनेस की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास this will be equals to, ये कितना हो जाएगा हमारे पास one by two times of O B, मतलब वन बाय टू टाइम्स ऑफ हमारे पास कितना, that is root two into S. तो यहां से अगर आप देखोगे तो टी टी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, टी टी की वैल्यू आई हमारे पास that is S by root two के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास that is S by root two के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो हमने क्या किया है यहाँ पर, अगर मैं बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर अगर आप लोगों के साथ डिस्कस करूं तो मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ कि हमारे पास ये जो हमारे पास वैल्यू जो आ रही है हमारे पास, ठीक है, ये जो हमारे पास वैल्यू जो आ रही है, तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ टी टी की वैल्यू कितनी है एस बाय रूट टू, तो के की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास, के की वैल्यू होगी हमारे पास that is one by root two के बराबर। के की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास, ये होगी हमारे पास that is one by root two के बराबर। मतलब इसकी वैल्यू को हम यहाँ पर पॉइंट सेवन जीरो सेवन भी क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। इसकी वैल्यू को हम यहाँ पर कितना ले सकते हैं, that is point seven zero seven भी क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर इसको कंसिडर करके चल सकते हैं। ठीक है, हम यहाँ पर इसकी वैल्यू को पॉइंट सेवन जीरो सेवन भी क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर इसको कंसिडर करके चल सकते हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास आईएस कोड ने यहाँ पर क्या देके रखा है, ये जो के की जो वैल्यू है depending upon the angle, depending upon the angle of the हमारे पास फ्यूजन प्लेट्स, ये हमारे पास परपेंडिकुलर क्यों लिखा हूं मैं, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं कि हमारे पास जो दोनों प्लेट्स हैं, है ना, this is the first plate and this is the second plate. मैं बोल रहा हूं हमारे पास दोनों को मैंने कैसे ज्वाइन किया, यहाँ पर दोनों को मैंने यहाँ पर परपेंडिकुलरली क्या किया, मैंने यहाँ पर ज्वाइन करके रखा है। तो जो वेल्डिंग हमने यहाँ पर जो प्रोवाइड किए हैं, फिलेट वेल्ड हमने यहाँ पर जो प्रोवाइड किया है वो कैसा है हमारे पास, वो परपेंडिकुलर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, परपेंडिकुलर आपको यहाँ पर एंगल ऑफ फ्यूजन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो टीटी की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, ये आ जाएगी हमारे पास that is S by root two के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। टीटी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास that is S by root two के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। सभी को क्लियर है यहाँ तक? यहां तक सभी को समझ में आ रहा है क्या? यहां तक सभी को क्लियर है? टीटी की वैल्यू आप सभी लोग को यहां तक क्लियर है? तो टीटी की वैल्यू आप हमेशा याद रखिएगा, टीटी की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास, के इंटू एस के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब आईएस कोड ने क्या देके रखा है हमारे पास, आईएस कोड के बारे में बात करूंगा तो यहां पर अगर मैं IS अगर मैं 800 2007 के बारे में बात करूं तो IS code ने यहाँ पर टीटी की हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू हमें यहाँ पर दे के रखा है। टीटी की वैल्यू अगर मैं बात करूं तो हमारे पास वैल्यू कितनी होती है, that is K into S के बराबर। तो यहाँ पर के की जो वैल्यू है, के की जो हमारे पास वैल्यू है depends upon, it depends upon that is angle of, it depends upon angle of हमारे पास क्या, that is fusion. It depends upon angle of fusion हमारे पास ऑफ द हमारे पास welding, angle of fusion of the welding आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हमारे पास एक टेबल यहाँ पर हमारे पास गिवन है, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ हमारे पास एक टेबल हमारे पास गिवन है। क्या क्या हमारे पास, that is table के बारे में बात कर रहा हूँ तो एक आ रहा है हमारे पास that is angle of fusion. दूसरा अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो हमारे पास यहाँ पर के की वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है। दूसरा हमारे पास यहाँ पर के की वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है, ठीक है। तो एंगल ऑफ फ्यूजन सबसे पहले अगर मैं बात करूँ that is 60 से 90 डिग्री के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात किया तो मैंने आप लोगों को 90 डिग्री के लिए बताया हमारे पास के की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास, that is 0.7 के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर 91 से 100 डिग्री के बारे में बात कर रहा हूँ तो हमारे पास जो वैल्यू जो आएगी ये कितनी आएगी हमारे पास, that is 0.65 के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर मैं यहाँ पर 101 से, अगर मैं यहाँ पर 101 से 106 तक क्या किया अगर मैंने यहाँ पर कंसिडर किया तो हमारे पास के की जो वैल्यू आएगी ये कितनी आएगी हमारे पास, this will be equals to 0.6 के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। एंड 107 से अगर मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ डिस्कस करूँ कितना, that is 113 अगर मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ डिग्री के बारे में बात कर रहा हूँ यहाँ पर, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी हमारे पास that is 0.55। And last one one हमारे पास 4 से हमारे पास 120 डिग्री के बारे में बात कर रहा हूँ तो हमारे पास के की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी हमारे पास, ये आएगी हमारे पास 0.5 के बराबर। इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास that is 0.5 के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास that is 0.5 के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। <clears throat> सभी लोग ये वाला टेबल यहाँ पर, सभी लोग यहाँ पर ये वाला टेबल यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। <clears throat> सभी लोग यहाँ पर ये वाला टेबल यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। यहां तक हो गया सभी का। तो यहां तक आपको सभी चीज समझ में आई। यहां पर हमने जो भी चीज हमने यहाँ पर डिस्कस की, ठीक है, थ्रोट थिकनेस के बारे में बात किया हमने यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ कि हमारे पास ये अगर आप देखोगे, अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को क्या बताया, मैंने आप लोगों को बोला कि हमारे पास लेंथ ऑफ द वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा हूँ। तो लेंथ ऑफ द वेल्डिंग क्या होगी हमारे पास, ये पूरा हमने यहाँ पर जो लेंथ हम क्या करें यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर जो प्रोवाइड करें that is what, that is the length of the welding हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है, ठीक है। और दूसरी चीज मैं यहाँ पर अगर थिकनेस के बारे में बात कर रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पर थ्रोट थिकनेस के बारे में बात कर रहा हूँ तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, थ्रोट थिकनेस की जो वैल्यू आएगी हमारे पास उसको मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ किससे, उसको मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ that is T T से।
उसको अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो मैंने यहाँ पर उसको रिप्रेजेंट किया किससे, उसको मैंने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया that is T T से, ठीक है। उसको मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ हमारे पास टी टी से। तो अगर मैं यहाँ पर, अगर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ that is, अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ हमारे पास that is strength के बारे में बात कर रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पर स्ट्रेंथ ऑफ फिलेट वेल्ड के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, strength of the fillet weld के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, तो हमारे पास जो वैल्यू जो आएगी हमारे पास, स्ट्रेंथ की जो वैल्यू आएगी हमारे पास, वो कितना हो जाएगा हमारे पास, वो हो जाएगा हमारे पास that is permissible stress, permissible stress into कितना होगा हमारे पास, परमिसिबल स्ट्रेस इनटू हो जाएगा हमारे पास that is effective area के बराबर। परमिसिबल स्ट्रेस इनटू कितना हो जाएगा हमारे पास, that is effective area के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो अगर मैं यहाँ पर इफेक्टिव एरिया के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात करूँ आप लोगों के साथ, अगर मैं यहाँ पर इफेक्टिव एरिया के बारे में अगर मैंने यहाँ पर बात किया तो इफेक्टिव एरिया जो है हमारे पास AE की वैल्यू ये कितनी हो जाएगी हमारे पास, that is T T into L W के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। हमारे पास जो इफेक्टिव एरिया की जो वैल्यू आएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, ये आएगी हमारे पास that is T T into L W के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अश्विन बोल रहे हैं सर एस की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, S would be given in the question. S के बारे में बात कर रहा हूँ, साइज ऑफ the weld के बारे में बात कर रहा हूँ, this will be given in the question. ये हमारे पास क्वेश्चन में क्या होगा, हमारे पास गिवन होगा। ये हमारे पास क्या होगा, क्वेश्चन में हमारे पास गिवन होगा। एस की वैल्यू हमारे पास गिवन होगी। आपको हमेशा थ्रोट थिकनेस आपको वहां पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। वैल्यू कितनी होती है हमारे पास, के इंटू एस। 99% हमारे पास के की वैल्यू आप कितनी लेके चलोगे, के की वैल्यू आप यहाँ पे लेके चलोगे that is 0.7। और एल डब्ल्यू क्या होगा हमारे पास, एल डब्ल्यू के बारे में बात करूं तो आप यहाँ पर पूरी जो लेंथ जो है हमारे पास वेल्डिंग की, वो पूरी लेंथ की वैल्यू क्या करोगे आप वहां पर फाइंड आउट कर लोगे। पूरी लेंथ की वैल्यू आप वहां पर फाइंड आउट कर लोगे। सुनील नहीं, वन नहीं होगा हमारे पास, मैक्सिमम यहाँ पर 0.7 तक की वैल्यू हम यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप इस वजह से क्या करोगे, आप यहाँ पर इफेक्टिव एरिया की क्या करोगे, आप यहाँ पर वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। इफेक्टिव एरिया की वैल्यू आप यहाँ पर फाइंड आउट कर लेंगे। चलो इसके बेस पे मैं आप लोगों को क्वेश्चन कराऊंगा, तो क्वेश्चन के थ्रू आप लोग को यहाँ पर ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि हम यहाँ पर स्ट्रेंथ को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, that is fillet weld के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा यार, आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि यहाँ पर हमारे पास that is, अगर मैं डिस्कस करूंगा तो हमारा यहाँ पर पेड बैच में हमारे पास स्टील स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अगर आप सभी लोग अगर रजिस्टर करना चाहते हो तो कॉन्केस्ट बैच यहाँ पर आपके पास लाइव है हमारे स्टोर में, ठीक है। आप यहाँ पर इसमें बाय now में आप लोग यहाँ पर चले जाइएगा। कोड आप यहाँ पर यूज कर सकते हो, कितना कोड के बारे में बात करूंगा तो आप यहाँ पर कोड यूज कर सकते हो that is Y five zero one. जैसे ही आप यहाँ पर अप्लाई करोगे, तो आप देख सकते हो हमारे पास हमारे पास समवेयर अराउंड 9900 के आसपास आपके पास ये वाला कोर्स क्या करेगा, आपके पास लैंड करेगा। तो मैं सभी लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ पर यार अगर आप लोग को प्रैक्टिस करना है गेट पॉइंट ऑफ व्यू, तो आप लोग यहाँ पर को यहाँ पर आपके पास पेड बैच में आप लोग यहाँ पर एनरोल कर सकते हैं। ये मेरा कोड है that is Y five zero one. Steel already यहाँ पर कल से स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। इसके बाद आप लोग का जियोटेक स्टार्ट होने वाला है थोड़े टाइम के बाद। एंड अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर आप लोग प्रैक्टिस सीरीज हमारे पास एक स्टार्ट होने वाली है, जहां पर हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ हम लोग वहां पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस क्या करेंगे, हम वहां पर बहुत ही ज्यादा एडवांस लेवल में क्या करने वाले हैं, हम लोग वहां पर प्रैक्टिस करने वाले रहेंगे for your upcoming GATE exam. तो सभी लोग यहाँ पर कोर्स को परचेस कर सकते हैं। बाकी हमारे पास जो इसके आगे का जो सेशन रहेगा मैं वो लेता हूँ दैट इज नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। चलो, thank you for watching this video. Please जितना हो सके आप लोग इस वीडियो को शेयर करिएगा, इस वीडियो को यहाँ पर लाइक करिएगा, ठीक है। चलो bye bye everyone, take care, see ya.